आपने बहुत सारे लोगों के घर में अकसर विंडचाइम लगी देखी होगी वो जो पतली-पतली सी होती है और जब हवा आती है तो बचती है एक बहुती ब्यूटिफुल सा म्यूजिक क्रियेट करती है उसे विंडचाइम क्याते हैं लेकर आप जानते हैं की घर पर कहां और किस थरह से आपको ये विंडचाइम लटकानी ये इसके भी तरीके होते हैं और फेंश्वी नियम इस बारे में क्या कहते हैं? तो आज हम आपको यही बताएंगे, वैदिक टीवी में आप आखिर तक बने रहें, स्वागत है आपका नमस्कार, मैं हूँ मेखा. वास्तु शास्त्र में घर में सुक्समृद्धी लाने के और संपन्नता लाने के बहुत सारे उपाएं बताएं हैं, और लोग अपनी सुविधा के हिसाब से कोई भी उपाएं कभी भी कर सकते हैं. ठीक, उसी तरह से जो चाइनीज वास्तु शास्त्र होता है, उसे फैंच्वी कहा जाता है. ये भी बहुत ज़ादा पॉपुलर है और इसका भी काफी पॉजिटिव असर होता है. और घर में पॉजिटिव एनरजी को बनाए रखने के लिए फैंच्वी में भी बहुत सारे महत्व होता है और ऐसी मानेता है कि जिस घर के बाहर या फिर बैलकनी में विंट्चाइम लगा होगा वहाँ पर जो नगारात्मक चीज़ें हैं वो घर में प्रवेशन नहीं कर पाएंगी. इसे फैंच्वी में बहुत ज़ादा शुब और भागेशाली माना जाता है. लेक लकड़ी, मेटल, मिट्टी या और भी किसी तरह की. लेकिन दिशा के तत्व यानि दिशा का जो एलिमेंट होता है उसके हिसाब से अगर आप लगाएंगे तो बहुत ज़ादा फायदे मंद रहेंगे. पूर्व और दक्षिन पूर्व यानि की आगनेय और दक्षिन दिश दिशा में काष्ठ तत्व संबंद रखता है और इसलिए आपको इस दिशा में काष्ठ यानि की लकड़ी, लकड़ी से बनी हुई विंड़ चाइम लगानी है तो आपको जादा पॉजिटिव असर मिलेगा. अगर धातू से बना विंड़ चाइम आपने खरेदा है तो क्योंकि यह हवा से बज़ती है. अगर आपके पास लकड़ी, मिट्टी या फिर धातू से बनी विंड़ चाइम है तो इसे आप घर की दक्षिन पश्चिम दिशा में टांग सकते हैं. इससे आपके संबंदों में मजबूती आएगी. अगर आपको लगता है कि आपके घर क जो में गेट है उसके पास कोई वास्तू दोश है तो आप उसके लिए चार छड़ी वाली विंड़ चाइम मेगनेट पर लगाएं. जिसमें चार छड़ीयां होती हैं, ऐसी विंड़ चाइम भी आती हैं, वो आप मेगनेट पर लगाएं. अब अगर बात करू मैं स्टडी तो अगर study room में आपको लगता है कोई वास्तू दोश है तो वहाँ पर आप पांच छड़ वाली wind chime लगाएं, इससे जो बच्चे हैं उन्हें अपने हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी और उनका पढ़ने में मन भी लगेगा, जो 6 road वाली wind chime होती है उसे आप उस जगे पर लगा या उसे लगा सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि पती-पत्नी का आपसी प्रेम बना रहे, उनमें जगडा ना हो और परिवार के जो बाकी के सदस्से हैं उनके साथ भी अच्छा ताल मिल बना रहे, तो आपको आपके घर में नौ छड़ी वाली wind chime लगानी चाहिए, तो दो TV में इतना ही, स्टोरी अच्छी लगी हो, तो इसे शेयर करें और लाइक करें